Hello friends, welcome back to Edu Hub. Edu Hub online classes के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड वो है Windows, Microsoft Windows. Microsoft Windows के ऊपर हमने कल बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, ठीक है। आप इसका जो पार्ट वन है उसको अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ों के ऊपर नॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। मैंने पार्ट वन जो है Microsoft Windows का उसको एंड टू एंड डिस्कशन किया है कि कौन सा बटन किस काम पे आता है, कहाँ पे कौन सा बटन लगा हुआ है, किस बटन के थ्रू आप कौन सा प्रोग्राम ओपन कर सकते हैं, ठीक है। Microsoft Windows का, का जो पूरा हिस्ट्री उस वो कब से स्टार्ट हुआ है, कौन कौन से वर्जन है उसके, इन सब के ऊपर कल हमने एंड टू एंड डिस्कशन किया है, ठीक है। आज जो हमारा टॉपिक रहेगा फ्रेंड्स वो रहेगा कि इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर और प्लस जो कुछ थोड़ा सा जो पार्ट रह गया है उसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो विंडोज़ के अंतर्गत उपयोगी प्रोग्राम, अंत, जो विंडोज़ के जो उपयोगी प्रोग्राम हैं उन सबको हम यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों। तो पहला है नोटपैड, दूसरा है वर्डपैड, तीसरा है पेंट, फिर है calculator, phone dialer, imaging, media player, CD player, sound recorder and volume control, game and clipboard. तो जो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें और रह गई थी हमें, जो हमारा विंडोज़ है उसके अंतर्गत, उन सब चीज़ों को भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो क्या रह गया है कि एमएस विंडोज़ के अंतर्गत जो उपयोगी प्रोग्राम है वो कौन-कौन से हैं दोस्त, वो है notepad, WordPad, paint, calculator, phone dialer, imaging, media player, CD player, sound recorder, volume control and game and clipboard, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इनके ऊपर एंड टू एंड डिस्कशन करेंगे, जिससे आपको ये याद हो जाएगा कि नोटपैड क्या होता है, किस काम आता है। क्लियर है? तो स्टार्ट करें। पहला है नोटपैड। नोटपैड क्या करता है, यह एक साधारण टेक्स्ट एडिटर है। क्या है ये? एक बहुत इजी, एक बहुत नॉर्मल सा टेक्स्ट एडिटर है जिसका उपयोग, इसमें ओनली आप टेक्स्ट लिख सकते हैं। इसको ओपन करने के लिए आपको क्लिक में, क्लिक में क्लिक करना पड़ेगा स्टार्ट बटन पे, फिर प्रोग्राम में जाना पड़ेगा, फिर एसेसरीज में जाना पड़ेगा और आपको वहाँ पे नोटपैड मिलेगा, उसको आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको नोटपैड समझ में आ गया होगा दोस्तों। नोटपैड क्या है, यह एक बहुत साधारण, बहुत एक सिंपल सा टेक्स्ट एडिटर प्रोग्राम है, ठीक है। इसके थ्रू आप जो है टेक्स्ट को एडिट कर सकते हो, बहुत इजी, बहुत नॉर्मल सा टेक्स्ट एडिटर प्रोग्राम है। इसमें ओनली आप टेक्स्ट लिख सकते हो, ठीक है। इसका उपयोग आप किसके लिए कर सकते हो, अपने टेक्स्ट को लिखने के लिए बस। इसके अलावा इसमें ना आप कोई टाइप की फॉर्मेटिंग कर सकते हो, किसी टाइप की पिक्चर ऐड नहीं कर सकते हो, किसी भी टाइप की जो है जो कुछ चीज़ें चेंज करना या कुछ अट्रैक्ट करना या कुछ ग्राफिक्स ऐड करना, ये इसके अंदर कुछ भी नहीं होता है। तो नोटपैड क्या है, एक सिंपल टेक्स्ट एडिटर प्रोग्राम है। इसके अंदर आप सिंपल से टेक्स्ट को आप एंटर कर सकते हो दोस्तों। क्लियर हो गया आपको ये फ्रेंड? तो अब ये नोट पे और ये ओपन कैसे होगा, इसको ओपन करने के लिए आपको क्लिक स्टार्ट बटन पे पहले क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप स्टार्ट बटन में क्लिक करेंगे दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोग्राम मिलेगा। आप प्रोग्राम में जैसे ही क्लिक करेंगे, प्रोग्राम में क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे एसेसरीज मिलेगा और एसेसरीज का ये एक पार्ट है नोटपैड। यहाँ से आप अपने नोटपैड को ओपन कर सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट पे आते हैं दोस्तों वर्डपैड। नेक्स्ट क्या है? वर्डपैड। विंडोज के अंतर्गत दूसरा वर्ड प्रोसेसर है ये, ठीक है। नोटपैड जैसा था ये दूसरा वैसा वर्ड प्रोसेसर है। किसका है? विंडो का है। विंडो के अंतर्गत दूसरा वर्ड प्रोसेसर है, नोटपैड से डेवलप है। मतलब कि अपने अभी हमने नोटपैड के ऊपर हमने पढ़ा, नोटपैड के ऊपर हमने अभी जानकारी ली कि नोटपैड कैसा होता है, सिंपल टेक्स्ट एडिटर होता है। इसके अंदर आप कोई भी फॉर्मेटिंग और कुछ भी नहीं कर सकते हो दोस्तों। तो वैसे ही अगर हम जब इससे अपग्रेड कर रहे हैं वर्डपैड, तो वर्डपैड के अंदर क्या होगा दोस्तों कि कुछ चीजें जो है वो नोटपैड से डेवलपिंग मोड के ऊपर आ जाएगी, ठीक है। इसमें आप कलर कर सकते हो, फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हो, पिक्चर ऐड कर सकते हो, इन सब की फैसिलिटी आपको मिल जाती है। तो आपको वर्डपैड समझ में आया दोस्तों? वर्डपैड में क्या होगा कि ये जो है नोटपैड से थोड़ा एडवांस हो गया है अब, और इसके अंदर जो आप कुछ चीजें और ऐड कर सकते हो, जैसे इसका कलर चेंज कर सकते हो, अलग-अलग फॉन्ट साइज यूज कर सकते हो, ठीक है, कुछ पिक्चर कुछ ग्राफिक्स को भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो ये आपको क्लियर हो गया वर्डपैड और नोटपैड। वर्डपैड को आप कैसे ओपन करेंगे, इसके लिए भी आप पहले क्लिक बटन, स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे, फिर आप प्रोग्राम में जाएंगे, फिर आप एसेसरीज में जाएंगे और फिर आप जो है वर्डपैड को ओपन कर लेंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं पेंट। पेंट का क्या होता है, पेंट, एम एस पेंट बोलते हैं इसको, माइक्रोसॉफ्ट पेंट। इसका देखो नेम से क्लियर है, पेंट मतलब कुछ चीजें की पेंटिंग बनाना, चित्र बनाना, कुछ चीजों के ऊपर आपको अंकुश चित्र अंकन करना, ठीक है। तो एम एस पेंट का जो यूज है वो किसके लिए है दोस्तों, कि आप इसके अंदर कुछ भी जो चित्र, कुछ इमेज बना सकते हैं, ठीक है। इसको ओपन करने के लिए अगेन सेम प्रोसीजर है दोस्तों, click start button, then you have to click on program, then you have to click on accessories, और आपको यहाँ पे एम एस पेंट मिलेगा। जैसे ही उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो प्रोग्राम है वो रन हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट है कैलकुलेटर। कैलकुलेटर क्या होता है फ्रेंड, ये एक सरल प्रोग्राम है, एक बहुत इजी प्रोग्राम है कैलकुलेटर, जिसमें साधारण गणना कर सकते हो। जैसे कोई भी कैलकुलेट करना है, कोई ऐड करना है, कोई सब्ट्रैक्ट करना है, कोई मल्टीप्लाई करना है, कुछ भी डिवाइड करना है, वो सारे काम आप इसके थ्रू कर सकते हैं दोस्तों। तो ये भी एक प्रोग्राम है विंडो का कैलकुलेटर। इसके थ्रू जो आपकी जनरल कैलकुलेशन है उन सब चीज़ों को आप इसमें कर सकते हैं। इसके साथ ही कुछ स्पेशल फीचर भी आपको इसमें मिलेंगे, जैसे साइन, कोस, टेन आदि के मान भी आप इसके थ्रू निकाल सकते हैं। इसको ओपन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, स्टार्ट बटन पे क्लिक करना पड़ेगा, प्रोग्राम में जाना पड़ेगा, एसेसरीज में जाना पड़ेगा एंड then उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा कैलकुलेटर। आप कैलकुलेटर पे क्लिक करके कैलकुलेटर को ओपन कर सकते हैं। दोस्तों ये भी क्लियर हुआ आपको। कैलकुलेटर क्या है, एक बहुत इजी प्रोग्राम है जो कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का ही एक Software है, ठीक है। इसके थ्रू आप कैलकुलेटर का काम क्या होता है दोस्तों, आपको अगर मैं पूछूं तो आप क्या बताओगे कि कैलकुलेटर से आप कैलकुलेशन कर सकते हो, किसी भी टाइप की जो गणना जो करनी होती है आपको, उसके लिए आपका इसका आप इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो वैसे ही ये Computer के अंदर कैलकुलेटर है, आप जैसे जो कैलकुलेटर को यूज करते हैं वैसे ही ये आपका पूरा काम करके आपको देगा। इसके थ्रू आप साइन, कॉस, टेन आदि के मान भी निकाल सकते हो दोस्तों। अब हम बात करते हैं फोन डायलर की। फोन डायलर Computer को फोन की तरह यूज कर सकते हैं। इसमें आप क्या कर सकते हो, जो Computer है Computer को आप फोन की तरह यूज कर सकते हो। इसमें मॉडेम इंस्टॉल करते हैं और Computer को टेलीफोन लाइन से जोड़ देते हैं, ठीक है। जैसे फ़ोन यूज करते हो ना दोस्तों आप, वैसे ही Computer को भी आप फ़ोन की तरह यूज कर सकते हो। आपको इसके लिए क्या जोड़ना पड़ेगा, आपको इसके लिए इसमें जो मॉडेम है उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा और Computer को जो टेलीफोन लाइन से जोड़ना पड़ेगा, बस। उसके बाद जो है आप अपने Computer को फ़ोन की तरह यूज कर सकते हैं। क्लियर है। अब आ जाते हैं हम इमेजिंग। इमेजिंग क्या होता है, विंडो के साथ इमेजिंग प्रोग्राम आता है। विंडो के साथ क्या होता है, इमेजिंग एक प्रोग्राम है वो आता है। स्कैनर को जोड़कर जो स्के, स्के, स्कैंड इमेज है, जो स्कैनर को जोड़कर जो आपने स्कैन कर लिया इमेज, उस इमेज को Computer के अंदर स्टोर कर सकते हैं आप। क्लियर है। इमेजिंग क्या है, विंडो के साथ इमेजिंग एक प्रोग्राम है, एक Software है, वो आता है। इसमें क्या होता है, आपने जो Computer के साथ में एक स्कैनर को कनेक्ट कर रखा है, किसको, स्कैनर को आपने Computer के साथ में कनेक्ट कर दिया है दोस्तों। अब क्या होगा कि जो स्कैनर है उसके थ्रू आप कोई इमेज को स्कैन कर रहे हो, ठीक है। जैसे ही आप कोई इमेज इसमें स्कैन करोगे तो वो इमेज क्या होगी, आपके Computer में इमेजिंग जो Software है उसके थ्रू क्या होगा कि वो इमेज आपके Computer में वो सेव हो जाएगी, स्टोर हो जाएगी। समझ रहे हो क्या हुआ कि आपने कोई इमेजिंग एक Software है जो विंडो का ही एक प्रोग्राम है, आप जो है स्कैनर के थ्रू किसी इमेज को स्कैन कर रहे हो। अब आप चाहते हो कि जो इमेज है ये जो है आपके Computer में चला जाए, तो आपके पास Computer के अंदर एक इमेजिंग Software ऑलरेडी है, किसका है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का है। अब उस Software के थ्रू आपने जो चीज स्कैनर से स्कैन किया है वो जो है पेज वो उसके अंदर स्टोर हो जाएगी आपके पर्सनल Computer में।
Next, media player. Media player जो है नाम से ही क्लियर हो रहा है कि आप इस Software के थ्रू कोई भी मीडिया को प्ले कर सकते हैं। ठीक है, अब इसको सुनो, देखो इस Software का प्रयोग करके आप मूवी, सॉन्ग देख और सुन सकते हैं। ठीक है, अगर आपके Computer में आपने किसी भी ड्राइव के अंदर कोई सॉन्ग, कोई मूवी स्टोर करके रखी है तो आप इस मीडिया प्लेयर के थ्रू उस सॉन्ग या मीडिया को प्ले कर सकते हो। अगर सॉन्ग है तो आप उसको सुन सकते हो, ऑडियो सॉन्ग है तो आप उसको सुन सकते हो, वीडियो सॉन्ग है तो सुनने के साथ आप देख भी सकते हो। जो Microsoft Windows का मीडिया प्लेयर है वो आपको इन दोनों काम को करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। दोनों काम कौन से? सुनना और देखना, दोनों ही काम करने की जो है फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। Clear? Next, CD player. CD player क्या होता है? Computer में एक सीडी प्लेयर का भी बॉक्स होता है, एक ऑप्शन होता है। उस ऑप्शन के थ्रू आप उसके अंदर कोई भी सीडी एंटर कर सकते हैं। जैसे ही आप सीडी एंटर करोगे तो आपका जो Computer है वो एक एज अ सीडी प्लेयर के तरह काम करने लग जाएगा। जो भी आपने उसमें सीडी एंटर करी है वो सीडी उसमें प्ले हो जाएगी। अगर कोई मूवी की सीडी है तो वो एज अ आपका सीडी प्लेयर कोई मूवी जो, जो सीडी के अंदर मूवी है वो मूवी जो है वो शो करेगा, आप उस मूवी को देख सकते हो। बेसिकली सीडी प्लेयर का काम क्या होता है दोस्तों? सीडी प्लेयर जो है वो एक, एक प्लेयर होता है जिसके अंदर आप अपनी सीडी को इंसर्ट कर सकते हो और उसका जो व्यू है वो आपके टेलीविज़न या आपके टीवी के ऊपर आता है। तो वैसे ही क्या होगा, जैसे ही आपने सीपीयू के पास में एक सीडी ड्राइव होगी, उस सीडी ड्राइव के अंदर आपने कोई भी सीडी डाली, वो सीडी को प्रोसेस करेगा और वो सीडी के अंदर जो भी पिक्चर, मूवी, फोटोज कुछ भी है वो आपको अपने जो डेस्कटॉप, जो मॉनिटर है आपका, उस मॉनिटर पे आपको दिखने लग जाएगा। क्लियर है दोस्तों सीडी प्लेयर। नेक्स्ट है sound recorder and volume control. Microsoft Windows का एक ऑप्शन होता है, ये एक Software है, इसके थ्रू जो है आप साउंड को कंट्रोल कर सकते हो और आप साउंड को रिकॉर्ड भी कर सकते हो। ठीक है, आप अपने जो वॉल्यूम, मतलब आपको, आप कोई मूवी देख रहे हो तो आपको ये देखना है कि मेरे को जो ये ना ये वॉल्यूम अप एंड डाउन करना है, तो यू कैन डू, क्योंकि आपके पास ये Software है Microsoft Windows का कि आप अपने वॉल्यूम को अप एंड डाउन अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं दोस्तों। साउंड रिकॉर्डर क्या करेगा, अगर आपको म्यूजिक, अगर आपको कुछ गाने गाने हैं या अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्ड करनी है या अगर आपको कोई वीडियो बनाना है तो इसके अंदर एक फीचर है साउंड माइक का, साउंड रिकॉर्डर का, तो आप अपने जो साउंड को है वो इसके अंदर रिकॉर्ड भी कर सकते हो दोस्तों। तो ये क्लियर हो गया आपको कि इसके अंदर साउंड रिकॉर्ड भी कर सकते हो और जो आपका वॉल्यूम है उसको भी आप अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल कर सकते हैं। तो एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं, हमने अभी क्या-क्या पढ़ा है। हमने अभी पढ़ा है कि Microsoft Windows के अंदर कैलकुलेटर एक Software मिलेगा आपको, इनबिल्ट Software है, कैलकुलेटर भी मिलेगा आपको। कैलकुलेटर में क्या होगा कि आप जो इजी कैलकुलेशन है वो सब आप इसके अंदर कर सकते हो।
फिर आपको मिलेगा फ़ोन डायलर। फ़ोन डायलर के थ्रू आप अपने Computer को फ़ोन की तरह ट्रीट कर सकते हो। इसके लिए आपको एक मॉडेम इंस्टॉल करना पड़ेगा और आपको अपने Computer को डायलर से जोड़ना पड़ेगा। नेक्स्ट है इमेजिंग। इमेजिंग Software के थ्रू आपको ये हेल्प मिलेगी कि आप अपने Computer में स्कैनर को अटैच करके कोई भी इमेज या कोई भी डेटा को स्कैन कर सकते हो और इमेजिंग Software उस डेटा को आपके Computer में स्टोर करने की फैसिलिटी आपको प्रोवाइड कराएगा। नेक्स्ट है मीडिया प्लेयर। मीडिया प्लेयर से क्या होगा दोस्तों, मीडिया प्लेयर जो है वही Software का, Software का प्रयोग करके आप मूवी, कोई भी मीडिया आपके पास है वो अवेलेबल है, उस मीडिया को आप इस पे रन कर सकते हो। क्लियर है? कोई भी मीडिया जो है आप इसके अंदर रन कर सकते हो। सीडी प्लेयर, अगर Computer के अंदर आपने कोई सीडी इंसर्ट कर दी, सीडी प्लेयर की तरह ये आपका Computer काम करने लग जाएगा। आप कुछ भी चीज़ें उसके अंदर देख सकते हैं, आप उसमें कोई भी मूवी, कुछ भी इमेज, कुछ भी जो प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं वो सारी चीज़ें उस पर आप चला सकते हैं। नेक्स्ट है sound recorder and volume control. Microsoft Windows के थ्रू आप अपने साउंड को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और वॉल्यूम कंट्रोल के थ्रू आप जो भी प्रोग्राम रन कर रहे हैं उसका जो वॉल्यूम है आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट है गेम। गेम क्या होता है, विंडोज के साथ कई गेम आते हैं। जो Microsoft Windows है उसके साथ कई गेम आते हैं। नॉर्मल गेम की बात कर रहे हैं दोस्तों, ऐसा नहीं कि बहुत हाई फाई गेम। अगर आपको कुछ और गेम की आवश्यकता है तो आप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं अपने Microsoft Windows के ऊपर। ये जो गेम होते हैं ये बहुत नॉर्मल गेम होते हैं, एंटरटेनिंग गेम होते हैं, ये इसके ऊपर अवेलेबल होते हैं, तो आप इन गेम को भी कभी भी खेल सकते हैं। कैसे खेलोगे आप इसको ओपन करने के लिए? स्टार्ट बटन में क्लिक करेंगे, प्रोग्राम में जाएंगे, एसेसरीज में जाएंगे, फिर एंटरटेनमेंट में जाके आपको यहाँ पे गेम मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप अपने अकॉर्डिंग अपना जो गेम है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट आ जाता है क्लिपबोर्ड। क्लिपबोर्ड का क्या काम होता है, इनके द्वारा इंफॉर्मेशन को जो है मूव या कॉपी कर सकते हैं। पहले क्लिपबोर्ड में कॉपी होता है, फिर जहां चाहते हैं वहां पे पेस्ट हो जाता है। क्लिपबोर्ड, क्लिपबोर्ड के द्वारा आप क्या कर सकते हैं, जो आपके पास कोई भी इंफॉर्मेशन है उसको आप मूव कर सकते हो या कॉपी कर सकते हो। मूव का मतलब पता है क्या होता है? मूव का मतलब होता है कि एक जगह से हटाकर दूसरी जगह पर सीधा ही भेज देना। मतलब ए ड्राइव, अब आप समझो सी ड्राइव में कोई डेटा है आपका, तो आपने उस सी ड्राइव से हटाकर उसको डी ड्राइव में भेज दिया। अब जो उस डेटा का जो अस्तित्व है वो सी ड्राइव में नहीं रहेगा, अब वो डेटा आपको केवल डी ड्राइव में ही मिलेगा। That is called move. अगर आपको कॉपी पेस्ट करना होता है सपोज करो आपने कोई डेटा सी ड्राइव से उठाकर डी ड्राइव में कॉपी करके पेस्ट किया है, तो वो डेटा आपको सी ड्राइव में भी मिलेगा और अब वो डेटा आपको नेक्स्ट जो आपने जिस ड्राइव पे पेस्ट किया है लाइक डी ड्राइव, तो वो डेटा आपको डी ड्राइव पे भी मिलेगा। तो ये क्लिप बोर्ड का फंक्शन होता है कि ये इंफॉर्मेशन को मूव कर सकता है, कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो आप अपनी अकॉर्डिंग कहीं पे भी। तो फ्रेंड क्लियर है अब आपको। अब हमने पूरा माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की सारी चीज़ें देख ली है, इसकी फंक्शनलिटी, इसकी हिस्ट्री, कौन इसको डेवलप किया, कहाँ से ये कहाँ तक पहुँचा है, कौन-कौन से इसमें फीचर्स हैं, कौन-कौन से यूज़र फीचर्स हैं इसके अंदर, इन सब के ऊपर हमने एंड टू एंड डिस्कस कर लिया है। अब हमारा जो नेक्स्ट पार्ट आता है दोस्तों वो ये है कि अब हम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर डिस्कशन करेंगे। अब हम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। जब आप इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करोगे, अभी जब हम इसको पढ़ेंगे तब आपको आइडिया होगा कि मैंने आपको माइक्रोसॉफ्ट विंडोज के ऊपर कितना डीपली जो स्टडी कराई है। जैसे ही आप इस पे क्वेश्चन पे जाओगे तो आपको इसके सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे, लेकिन इसके लिए आपको इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो भी देखना बहुत जरूरी है। जब तक आप इसके फर्स्ट पार्ट को नहीं देखेंगे तब तक आपके जो ये क्वेश्चन है वो सॉल्व नहीं होंगे। तो I have to request to your all friend, please watch my, uh, Microsoft Windows की जो फर्स्ट क्लास है उसको, आफ्टर that आप इस क्लास को देखें और इसके जो क्वेश्चंस बनते हैं पेपर में जो भी आएँगे या जो आ चुके हैं उन सबको देखेंगे। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। पहला है, Software के टूल बार में कमांड और ऑप्शन की सूचियां होती है। ये एस बी आई 2009 में आया है। देखो क्या कहना चाह रहा है, Software के डैश में कमांड एंड ऑप्शन की सूचियां होती है। Software के कहां पे कमांड और जो सूची, जो, जो ऑप्शन होते हैं, कमांड और ऑप्शन की जो सूचियां हैं होती है वो कहां पे होती है दोस्तों, टूल बार में होती है। मैंने आपको ये बहुत अच्छे से याद कराया है कि टूल बार क्या है, टास्क बार क्या है, इन सब के बारे में मैंने आपको पूरा डिफाइन कराया है। तो इस चीज को देखो कि Software के कमांड एवं ऑप्शन की जो सूचियां कहाँ होती है, टूल बार के अंदर होती है। क्लियर। नेक्स्ट, एमएस ऑफिस 2010 को किस कंपनी ने बनाया है? तो आप बोलेंगे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने बनाया है। जो एमएस ऑफिस है 2010 ये विंडो का ही एक पार्ट है, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा ही ये बनाया गया है। ठीक है, तो एमएस ऑफिस 10 किसके द्वारा बनाया गया है? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया है। टेक्स्ट हाईलाइट करके एडिट कॉपी क्लिक करने पर क्या होगा? टेक्स्ट डॉक्यूमेंट से कॉपी होकर क्लिपबोर्ड में रखा जाएगा। देखो, टेक्स्ट हाईलाइट करके आपने एडिट कॉपी क्लिक करने पर क्या होगा? टेक्स्ट जो है डॉक्यूमेंट से कॉपी होकर क्लिपबोर्ड में रखा जाएगा। ठीक है, ये कॉपी हो गया है, अब आपके क्लिपबोर्ड में रखा हुआ है। क्लिपबोर्ड में रखने के बाद अब आप इस डॉक, इस टेक्स्ट को जहां चाहते हो आप वहां पे पेस्ट कर सकते हो। क्लियर है? अब ये जो डेटा है आपका कॉपी हो गया है और कॉपी होने के बाद ये डेटा आपके क्लिपबोर्ड में आ चुका है फ्रेंड। अब ये आप जहां पे चाहते हैं पेस्ट करना वहां पे आप इसको पेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, एप्लीकेशन से कॉपी किया गया डेटा डैश में स्टोर होता है। कहाँ पे स्टोर होता है? अभी अभी हमने देखा है, आपने किसी भी एप्लीकेशन से डेटा को कॉपी किया है तो वो क्लिपबोर्ड के अंदर जो है वो स्टोर होता है। जब तक आप उसको पेस्ट नहीं करते हो तब तक वो डेटा जो है आपके क्लिपबोर्ड के अंदर जो है, अ, स्टोर रहता है। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। नेक्स्ट, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के स-, संस्थापक कौन है? बिल गेट्स। ये हमने देखा है, अच्छे से पढ़ा है हमने इसके बारे में। माइक्रोसॉफ्ट जो कंपनी है उसके संस्थापक कौन है? बिल गेट्स। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं आगे। माइक्रोसॉफ्ट है, माइक्रोसॉफ्ट क्या है? माइक्रोसॉफ्ट एक Software है, विकास करने वाली संस्था। माइक्रोसॉफ्ट क्या है? Software विकास करने वाली संस्था है, मतलब Software को डेवलप करने वाली एक संस्था है। माइक्रोसॉफ्ट क्या है? यह एक ऐसी कंपनी है या ऐसी संस्था है जो Software डेवलपिंग है, Software डेवलपिंग कंपनी है, Software डेवलप करती है। कौन? माइक्रोसॉफ्ट। Computer स्क्रीन पर ब्लिंक, Computer स्क्रीन पर ब्लिंक करने को क्या कहते हैं फ्रेंड? कर्सर। Computer की जो स्क्रीन है उसमें जो ये ब्लिंक करता है ना, ब्लिंक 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 ऐसा टू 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 ब्लिंक करता है, उसको कर्सर कहते हैं। क्लियर? Computer की लेफ्ट की लाइट जलने के बाद, Computer की लाइट जलने के बाद उसे कार्यशील बनने की प्रक्रिया को बूट स्ट्रैप कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? बूट स्ट्रैप कहते हैं। Computer की लाइट जलने के बाद, लाइट जला दी आपने, ऑन कर दिया, अब उसको कार्यशील बनाने के लिए आप उसको क्या करोगे? बूट स्ट्रैप करोगे। आप उसको जो ऑन करते हो ना, उसको ऑन करने को Computer की भाषा में बूट स्ट्रैप कहा जाता है। दो Computer के बीच संबंध बनाने की जो तकनीक है या सुविधा है उसको इंटरफेस कहते हैं। ठीक है, दो Computer के मध्य संपर्क बनाने की जो, अ, तकनीक है उसको इंटरफेस कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? इंटरफेस। ये आपको मैंने इंटरनेट जब पढ़ा रहा था तब भी मैंने आपको ये क्लियर किया था। Microsoft Windows के ऊपर जब मैंने लेक्चर लिया उसको भी मैंने आपको क्लियर किया है। तो Computer के बीच दो Computer है, उनके, उनको आपस में आपको कनेक्ट करना है, ठीक है, उनके बीच में लिंक बनाना है, तो उस चीज को, उस टेक्निक को क्या बोला जाता है फ्रेंड? इंटरफेस। किस प्रोग्राम का उपयोग कर किसी भाग को हटाया जा सकता है? डिलीट। डिलीट प्रोग्राम का उपयोग करके, डिलीट बटन पे क्लिक करके आप किसी प्रोग्राम को हटा सकते हैं, ठीक है। डिलीट पे क्लिक करके आप किसी भी प्रोग्राम को डिलीट कर सकते हैं। बहुत इजी है। डिलीट का मतलब क्या होता है? किसी प्रोग्राम को डिलीट करना या हटाना, ठीक है। माउस के कर्सर की स्पीड को बढ़ाने के लिए किस ऑप्शन का प्रयोग करना चाहिए? कंट्रोल पैनल का। माउस जो है, अगर आप कर्सर की जो स्पीड है, माउस में जो कर्सर होता है उसकी स्पीड को अप डाउन करने के लिए आपको जो है कंट्रोल पैनल में जाना पड़ेगा और उसके थ्रू ही आप ये चीज़, आप ये कर सकते हो। जो है अपने माउस के बटन को आप अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल कर सकते हो दोस्तों, अप डाउन कर सकते हो। तो वो कहाँ पे होगा? कंट्रोल पैनल में होगा। ड्राइवर Software की जरूरत नहीं होती है। विंडोज 95 के अंदर आपको दोस्तों ड्राइवर Software की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। ड्राइवर Software की जरूरत कहाँ पे नहीं होती है? विंडोज 95 के अंदर। स्क्रीन के बैकग्राउंड को किस नाम से जानते हैं? डेस्कटॉप के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसके ऊपर भी मैंने आपको पूरा 5 से 10 मिनट तक समझाया डेस्कटॉप क्या होता है। तो स्क्रीन के बैकग्राउंड को किस नाम से जाना जाता है? स्क्रीन के बैकग्राउंड को डेस्कटॉप के नाम से जाना जाता है, ठीक है दोस्तों। एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट क्या है? माइक्रोसॉफ्ट एक Software डेवलपिंग कंपनी है। माइक्रोसॉफ्ट स्क्रीन पर ब्लिंक करता है उसको कर्सर कहते हैं। Computer में लाइट जलने के बाद उसको कार्यशील बनाने की जो प्रक्रिया होती है उसको बूट स्ट्रैप कहते हैं। किस प्रोग्राम, दो Computer को बीच, दो Computer के बीच में संबंध बनाने की जो टेक्निक है उसको क्या कहते हैं? इंटरफेस कहते हैं। किस प्रोग्राम का प्रयोग कर किसी भाग को हटाया जा सकता है? डिलीट प्रोग्राम का प्रयोग करके आप किसी भी इस प्रोग्राम को डिलीट कर सकते हैं, हटा सकते हैं। नेक्स्ट, माउस के कर्सर की जो स्पीड को घटाने और बढ़ाने के लिए आपको कंट्रोल पैनल में जाना पड़ेगा। ड्राइवर Software की जरूरत नहीं पड़ती थी। विंडो 95 के अंदर दोस्तों आपको किसी भी प्रकार का जो ड्राइवर है उसकी जरूरत नहीं पड़ती थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसलिए मैंने आपको बताया है। ड्राइवर आपको पता ही है ड्राइवर क्या होता है। जैसे आपको, जैसे कल मैंने आपको बताया ये सब चीजें, सो अभी मैं आपको क्विक बता देता हूँ। जैसे आपको प्रिंटर इंस्टॉल करना है, जैसे आपको कीबोर्ड इंस्टॉल करना है, जैसे आपको मॉडेम इंस्टॉल करना है, जैसे आपको स्कैनर इंस्टॉल करना है, तो जैसे ही आपको कुछ भी चीज़ें, कुछ भी external drive, external drive hardware को इंस्टॉल करना है, और एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव को क्या बोलते हैं? पेरिफेरल डिवाइस बोलते हैं। इनको जैसे आप इंस्टॉल करना चाहते हो, अपने Computer के साथ में अटैच करना चाहते हो, तो इनके ड्राइवर को इंस्टॉल करने की जरूरत पड़ती है। लेकिन जो विंडोज 95 था उसमें जो है ड्राइवर को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ती थी, क्लियर है? नेक्स्ट, स्क्रीन के बैकग्राउंड को किस नाम से जानते हैं? तो हम स्क्रीन के जो बैकग्राउंड है उसको डेस्कटॉप के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? डेस्कटॉप के नाम से। आप अपनी पर्सनल फाइल एंड फोल्डर को रख सकते हो, कहाँ पे रख सकते हो? माई डॉक्यूमेंट के अंदर। माई डॉक्यूमेंट के अंदर आप अपनी पर्सनल फाइल एंड फोल्डर को रख सकते हो। दूसरी चीज, आप नेट सर्फिंग के समय कुछ भी डेटा यहाँ पे जब डाउनलोड करते हो, वो सारा डेटा जो है आपके माइक्रो, वो, वो सारा डेटा जो है आपके माई डॉक्यूमेंट के अंदर ही स्टोर होता है, ठीक है। और आप अपनी जो भी पर्सनल फाइल एंड फोल्डर है, कोई भी फोटोज है, कुछ इमेजेस है, कुछ मूवीज है, वो आप इसके अंदर रख सकते हैं। किस प्रकार का बार, बार, बार जो है, किस प्रकार का bar, tool bar, task bar जो भी है, किस प्रकार का जो बार है वो विभिन्न ड्रॉप डाउन मेन्यू के नाम का नाम या आइकन को दिखाता है, दैट इज मेन्यू बार। किस प्रकार का जो बार है वो विभिन्न ड्रॉप डाउन मेन्यू के नाम या आइकन को दिखाता है, कौन सा है वो? मेन्यू बार है। क्लियर? नेक्स्ट, सारे स्क्रीन पर विंडोज का जो डिस्प्ले करने वाला बटन है वो कौन सा है? Maximise button. देखो मैंने आपको बताया था तीन बटन मिलते हैं, एक होता है मिनिमाइज, एक होता है ऐसा मैक्सिमाइज और एक होता है क्रॉस का बटन। क्रॉस का बटन यूज करके आप किसी भी प्रोग्राम को क्लोज कर सकते हैं। मिनिमाइज बटन का यूज करके आप किसी भी प्रोग्राम को मिनिमाइज कर सकते हैं, मतलब आप कुछ टाइम बाद उसको यूज करेंगे। और जो ये मैक्सिमाइज बटन है, इस बटन पे क्लिक करके आप इसके आकार को, जो भी प्रोग्राम रन कर रहे हो उसके आकार को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, सारे स्क्रीन पर विंडो का डिस्प्ले करने के लिए, मतलब ये पूरी स्क्रीन पर विंडो का डिस्प्ले करने के लिए जैसे आप मैक्सिमाइज बटन पे क्लिक करेंगे वो प्रोग्राम आपके पूरे के पूरे जो डेस्कटॉप की स्क्रीन पर फैल जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट, टास्क बार होता है स्क्रीन के, के बॉटम में, स्क्रीन जो होती है ना आपकी, उसके नीचे एक पतली सी पट्टी होती है, that is called task bar. Clear है? टास्क बार होता है स्क्रीन के बॉटम पर। विंडो 95, विंडो 98, एनटी किस प्रकार के नाम से जाना जाता है? ये सब क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्या है सब ये दोस्तों? ऑपरेटिंग सिस्टम है ये। विंडो 95, 98, 90, एनटी ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम है। हार्ड ड्राइव, हार्ड डिस्क से डिलीट फाइल कहाँ भेजी जाती है? रिसाइकल बिन में। हार्ड डिस्क से अगर आपने कोई फाइल डिलीट की है तो वो सबसे पहले आपके, अ, रिसाइकल बिन में जाती है। कहाँ पे जाती है? रिसाइकल बिन में। और रिसाइकल बिन में जाने के बाद अगर आपने रिसाइकल बिन को एम्प्टी कर दिया तो वो डेटा जो है वो डिलीट हो जाता है। अदरवाइज आप रिसाइकल बिन से कोई भी डेटा को रिस्टोर भी कर सकते हैं। क्लियर है? तो हार्ड डिस्क से अगर आपने कोई डेटा डिलीट किया है तो वो जो डेटा है वो रिसाइकल बिन में जाता है और रिसाइकल बिन में डेटा वो रहता है जब तक आप रिसाइकल बिन को एम्प्टी नहीं करते हैं।
कमांडो की सूची जो स्क्रीन पर होती है उसको क्या कहते हैं? मेन्यू। उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? मेन्यू। जो कमांड है उनकी जो एक सूची है वो स्क्रीन पे होती है, उसको मेन्यू कहा जाता है। वर्तमान में उपयोग होने वाले विंडोज के लिए शब्द है। देखो, जो विंडो आप अभी वर्तमान में यूज कर रहे हो अपने Computer पर, उसको क्या बोलते हैं? एक्टिव विंडो बोलते हैं। ये इलाहाबाद बैंक 2011 में आया हुआ है, ठीक है। ये एक नया टर्म है, ट-, इसको आप ध्यान रखो कि जो वर्तमान में आप उपयोग कर रहे हो उस विंडो को आप क्या बोलोगे? उसको एक्टिव विंडो बोला जाता है। आप अपने पर्सनल फाइल एंड फोल्डर को रख सकते हैं, कहाँ पे रख सकते हैं? माई डॉक्यूमेंट में रख सकते हैं। किस प्रकार का, का बार जो है विभिन्न ड्रॉप डाउन मेन्यू के नाम से आइकन को दिखाएगा, वो होगा मेन्यू बार। सारे स्क्रीन पर विंडो का जो डिस्प्ले होता है उस बटन को क्या कहते हैं? मैक्सिमाइज बटन कहते हैं, ठीक है। फिर अब बात करें हम टास्क बार की। टास्क बार क्या होता है फ्रेंड? स्क्रीन के बटन पर, स्क्रीन के बॉटम में नीचे की साइड पे एक पतली सी पट्टी होती है, that is called task bar. Window 95, 98, 98 किस प्रकार के, अ, जाना जाता है? ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, इनको ऑपरेटिंग सिस्टम के से जाना जाता है। अब हम बात कर रहे हैं हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क में अगर आपने कोई डेटा डिलीट किया है तो डेटा कहाँ जाता है? वो डेटा आपका रिसाइकल बिन में जाता है। क्लियर? रिसाइकल बिन से अगर आपने डेटा को रीस्टोर कर लिया तो वो डेटा आपके वापस से हार्ड डिस्क में आ जाएगा। कमांडो की सूची जो स्क्रीन पर प्र-, प्रकट होती है उसको क्या कहते हैं? मेन्यू कहते हैं। वर्तमान में प्रयोग होने वाले विंडो के लिए जो शब्द है वो कौन सा है? एक्टिव विंडो। वर्तमान में जो विंडो के लिए आप यूज करते हो कि कौन सा विंडो अभी चल रहा है, तो that is called active window आपके सिस्टम में कौन सा है। ठीक है फ्रेंड, तो ये Microsoft Windows का जो लेक्चर था ये कंप्लीट हो गया है फ्रेंड विथ क्वेश्चंस। अब आपके पास जो है इसको आप इसको रीड आउट कर सकते हो। पहले आप पार्ट 1 देखो, देन आप पार्ट 2 को देखो, और आपका ये जो Microsoft Windows से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है वो सारे सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, फिर आपको अगर कोई प्रॉब्लम लगती है इस, इस, अ, लेक्चर के ऊपर तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं आपके उसके पे आंसर दूंगा। ठीक है फ्रेंड, तो आज के लिए हम क्लोज करते हैं। Thank you friend, have a nice day.